Hello my friends, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम लिखने वाले हैं holika dahan पर 450 शब्दों में निबंध। परिचय। holika dahan होली त्यौहार के एक दिन पहले मनाया जाता है। यह एक हिंदू त्यौहार है। यह त्यौहार फागुन के महीने में पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है, जो फरवरी या मार्च में पड़ता है। यह त्यौहार बुराई पर अच्छाई की जीत और वसंत ऋतु के आगमन का प्रतीक है। यह त्यौहार पूरे भारत में बड़े उत्साह के साथ मनाया जाता है। कथा या कहानी। holika dahan के पीछे की कहानी राक्षस राजा hiranyakashyap और उनके पुत्र prahlad की हिंदू पौराणिक कथाओं से संबंधित है। hiranyakashyap का मानना था कि वह दुनिया का सबसे शक्तिशाली व्यक्ति है। वह चाहता था कि हर कोई उसे भगवान के रूप में पूजे। हालांकि उनका पुत्र prahlad भगवान विष्णु का भक्त था और उसने अपने पिता की पूजा करने से इनकार कर दिया था। इससे hiranyakashyap बहुत क्रोधित हुआ और उसने कई बार अपने पुत्र को मारने की कोशिश की, लेकिन वह हमेशा असफल रहा। अंत में hiranyakashyap ने अपनी बहन holika से मदद मांगी। holika के पास वरदान था कि वह अग्नि में जल नहीं सकती। वह prahlad को अपनी गोद में लेकर अग्नि में बैठ गई। holika को विश्वास था कि अग्नि से उसे कोई हानि नहीं होगी, लेकिन उसके बुरे इरादों के कारण वरदान काम नहीं आया और holika जलकर राख हो गई। भक्त prahlad को भगवान विष्णु ने अग्नि में जलने से बचा लिया था। holika dahan कैसे मनाया जाता है? holika dahan बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। लोग holika dahan का त्यौहार बुराई पर अच्छाई की जीत के प्रतीक के रूप में मनाते हैं। holika जलाने के लिए लोग एक जगह पर इकट्ठा होते हैं। श्रद्धालु भगवान विष्णु से प्रार्थना करते हैं और उनकी पूजा करते हैं। श्रद्धालु आग या holika की परिक्रमा करते हैं और परिक्रमा करते समय वे गीत गाते और नृत्य भी करते हैं। वे उस समय एक दूसरे पर गुलाल फेंकते हैं और एक दूसरे पर पानी भी छिड़कते हैं। holika dahan मनाते समय लोग एक दूसरे को मिठाइयाँ भी खिलाते हैं। महत्व। holika dahan एक ऐसा त्यौहार है जो लोगों को एक साथ लाता है। यह त्यौहार एकता और भाईचारे को बढ़ावा देता है। यह एक ऐसा त्यौहार है जब लोग अपने मतभेदों को भूल जाते हैं और खुशी के साथ यह त्यौहार मिलकर मनाते हैं। यह एक ऐसा समय है जब लोग एक दूसरे को क्षमा कर देते हैं और पिछली शिकायतों को भूलकर नए जीवन की शुरुआत करते हैं।
निष्कर्ष, holika dahan भारत का एक महत्वपूर्ण त्यौहार है जो हिंदू संस्कृति में बहुत महत्व रखता है। यह त्यौहार बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक है। लोग इस त्यौहार को बड़े खुशी और उत्साह के साथ मनाते हैं। यह त्यौहार एकता, भाईचारे और क्षमा को बढ़ावा देता है, जिससे परिवार और दोस्तों के साथ त्यौहार मनाने का एक आदर्श अवसर बन जाता है। दोस्तों, यह वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।